Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to your Indian medical lecture. Guys नया टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हिंदी भाषा में समझाऊंगा आपको पूरा मैं। Pregnancy kit, anti pregnancy kit या फिर आप उसे Contraceptive Pills भी कह सकते हो या फिर गर्भ निरोधक गोलियां भी कह सकते हो। कितनी मात्रा में देनी है, कैसे देनी है, क्यों देनी है, कब देनी है, कितना डोज देना है, ये सारी चीज़ें के बारे में हिंदी भाषा में डिस्कस करूंगा। बहुत सारी Tablet है, Abortion के लिए कौन सी देनी पड़ती है, अनप्रोटेक्टेड सेक्स के बाद कौन सी Tablet 72 आवर के पहले लेना पड़ती है, उसके बाद इरेगुलर मेंस्ट्रुएशन हो रहा है तब वो कौन सी पिल्स लेना पड़ती है, सारी चीज़ें एक एक चीज़ें, नेम क्या है Tablet का, उसका डोज क्या है, उसका साइड इफेक्ट क्या है, सब चीज़ें डिस्कस करूँगा। स्टार्ट करता हूँ गाइस मैं। सबसे पहली जो Tablet आती होती है MTP kit. MTP kit होती है, मार्केट में आपको MTP kit के नाम से ही अवेलेबल हो जाएगी। ड्रग्स नेम, MTP kit के अंदर कौन कौन से ड्रग्स, कौन कौन से मेडिसिन पाई जाती है, उसके ड्रग्स होल्ड का नाम होता है मिफेप्रिस्टोल और मिजोप्रोस्टोल, ठीक है, मिफेप्रिस्टोल और मिजोप्रिस्टोल, ठीक है, मिजोप्रिस्टोल और मिफेप्रिस्टोल पाया जाता है MTP kit के अंदर। दो Tablet होती है, हार्मोनल Tablet है ये, ठीक है, मिफेप्रिस्टोन और मिजोप्रिस्टोल, ठीक है। ये जो यूज़ होती है ये Abortion के लिए इस्तेमाल की जाती है, ठीक है। टू मंथ की जो Pregnancy रहती है, जैसे कोई फीमेल प्रेग्नेंट हो गई, टू मंथ के अंदर कोई प्रॉब्लम की वजह से उसको अवॉइड करना पड़ता है बेबी को, तो Abortion के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। Unwanted Pregnancy, Unwanted Pregnancy वगैरह के लिए इसका Abortion के लिए मेनली यूज़ करते हैं। बेसिकली इसमें देखो गाइस, दो तरह की, इसमें टोटल पांच Tablet आपको आती है, ठीक है। जो एक Tablet होती है ऊपर ऊपर जो होती है मिफेप्रिस्टोन, ऊपर जो वाली बड़ी एक बड़ी Tablet होती है वो होती है मिफेप्रिस्टोन, और बाकी मिजोप्रिस्टोल, चार टैब पांच Tablet होती है, ठीक है। टोटल पांच Tablet होती है, MTP kit के नाम से अवेलेबल हो जाएगी। I hope कि आपको इतना समझ में आया होगा। देखो MTP kit के नाम से मार्केट में मिलती है, मिजोप्रिस्टोन और मिजोप्रिस्टोल, ठीक है, मिफेप्रिस्टोन और मिजोप्रिस्टोल दो इसके अंदर कंपोजिशन होता है। Abortion, Unwanted Pregnancy के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब देखो, अब इतना इतना चीज़ आपको समझ में आया, एक जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं इसका आपको मेन चीज़ बताता हूँ, ठीक है। अब आगे बढ़ता हूँ। अब देखो डोज, आपको सबसे इंपॉर्टेंट है गाइस इसका डोज। मैं बोलता हूँ इस Tablet को, इस प्रकार की किसी भी प्रकार की Tablet को Doctor के बिना सजेशन के किसी भी प्रकार की कोई भी Tablet नहीं लेना है आपको, ये चीज़ ध्यान रखना। मैं आपको बेसिकली नॉलेज इंक्रीज करने के लिए ही आपको बता रहा हूँ, ठीक है। डोज आपको कैसे लेना है, take one tablet after lunch, एक बड़ी वाली गोली खाना खाने के बाद खानी होती है, ठीक है। ये आपको फर्स्ट नंबर पे जो दिख रही है बड़ी वाली Tablet, ये जो बड़ी वाली Tablet आपको दिख रही है यहाँ पे, ये बड़ी वाली Tablet जब खाना खा लिया आपने मॉर्निंग में, ठीक है, लंच करने के बाद ये बड़ी वाली Tablet को ओरली आपको खाना होती है, जो होती है मी मिफेप्रिस्टोन, ठीक है, मिफेप्रिस्टोन की होती है। मिफेप्रिस्टोन की Tablet, बड़ी वाली Tablet आपको एक लेनी है लंच के बाद में, ठीक है। अब बोल रहा है after twelve hour take two tablet and after one hour take third number वाली Tablet, ठीक है। अब 12 घंटों के बाद दो गोली खाना है, दूसरे नंबर वाली गोली खाना है और उसके एक घंटे के बाद तीसरे नंबर वाली गोली खाना है। समझ लो इस बात को, मैं आपको बता देता हूँ। खाना खाया, डोज बता रहा हूँ कैसे लेना है। लंच किया, लंच करने के बाद आपको बड़ी वाली एक Tablet खा लेना है। खाने के बाद उस Tablet को कब खाना है आपको, उस Tablet को 12 बजे खाने के बाद उस Tablet को जस्ट 12 घंटे आपको नोट डाउन करना है। 12 घंटे आप नोट डाउन करो, उस 12 घंटे के बाद आपको वापस Tablet लेना है, Tablet नंबर टू, ये दूसरे नंबर की Tablet आपको खाना होती है, ठीक है। ये दूसरे नंबर की Tablet आपने खाई, अब जैसे ही दूसरे नंबर की Tablet आपने खाई उसके जस्ट एक घंटे के बाद फिर से आपको ये वाली Tablet खाना है, ठीक है। समझ में आया। 12 बजे आपने कौन सी Tablet खाई, बड़ी वाली। 12 बजे के बाद जस्ट 12 घंटे का टाइम नोट करो, 12 आवर का, उसके बाद दूसरे नंबर वाली Tablet को खा लो। इसको खाते भी है, अब देखो मैं आपको आगे बताता हूँ ये चीज़ एडिशनल। इसको वैसे Doctor ओरली सजेस्ट करते हैं और इस Tablet को वेजाइना के अंदर रखने का भी बोलते हैं Doctor. या तो ये दूसरे नंबर वाली Tablet जो आप 12 घंटे के बाद खा रहे हो, या तो ओरली खा लो। अगर ओरली नहीं खाते ये तो फीमेल को वेजाइना के अंदर इस Tablet को रखना होता है, वहाँ पे ये ज़्यादा इफेक्टिव होती है। अब जस्ट उसके एक घंटे के बाद, फिक्स एक घंटे के बाद फिर से ये तीसरे नंबर वाली Tablet है, ओरली खाना है, या तो ओरली खा लो या वेजाइना में रख लो, ठीक है। तो इसके बाद फिर अब ये आपने तीन Tablet खाई, अब उसके बाद बोल रहे हैं आफ्टर 24 आवर, ये तीसरी गोली खाने के फिर 24 घंटे के बाद Tablet फोर्थ नंबर वाली Tablet आपको ओरली लेना है या वेजाइना में रखना है, ठीक है। उसके बाद in one hour take five tablet, number five वाली Tablet, उसके बाद एक घंटे के बाद वो खानी है। ये समझ में आया आपको? फिर से मैं बता देता हूँ, आपको खाना खाना है, खाना खाने के बाद पहले नंबर वाली Tablet फीमेल को लेना होती है, ठीक है, ओरल ही लेना है, माउथ के थ्रू ही खाना पड़ती है ये बड़ी वाली Tablet. उसके जस्ट 12 घंटे के बाद फिर से ये दूसरे नंबर वाली Tablet दिख रही है, ये या तो ओरली खाएगी या वेजाइना में रखेगी। दो मेथड होती है, या तो ये जो चारों Tablet नीचे वाली चारों Tablet है इनको टाइम के अकॉर्डिंग वेजाइना में रखते जाओ या फिर ओरली ले लो, ठीक है, दोनों तरह से लेते। पर इस Tablet को जैसे कि ओरली लिया 12 घंटे के बाद, ये फर्स्ट Tablet लेने के 12 घंटे के बाद ये खाई, उसके जस्ट एक घंटे के बाद फिर से कौन सी Tablet खानी है, नंबर थर्ड, ठीक है। अब तीसरी Tablet खा ली, अब तीन तीसरी Tablet खाने के बाद फिर 24 घंटे वेट करना है, 24 घंटों के बाद में खाना होती है आपको नंबर फोर वाली Tablet, ठीक है। और ये तो खा लो या वेजाइना में रख लो। फोर्थ वाली Tablet को खाने के जस्ट एक घंटे के बाद फिर फाइव नंबर वाली Tablet खाना होती है। ये कुछ इसका डोज होता है। ये नंबर वन, Number one two three four five, total five tablet मैंने बताई है। यदि अब जैसे होगी किसी का क्वेश्चन होगा, सर एक Tablet खाई, दूसरी खाई और तीसरी खाई, उसके बाद डायरेक्टली ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई, तो फिर क्या खाए कि नहीं खाए, फिर स्टॉप कर दो, फिर मत खाओ, ठीक है। मेंस्ट्रुएशन हो गया तो फिर उसको स्टॉप कर दो, ठीक है। तो ये जो Tablet है इस तरह से लेते हैं, इसका मैंने लिखा हुआ बगल में कि बड़ी वाली Tablet को खाना खाने के बाद लेना है, बारह घंटे के बाद दूसरे नंबर वाली Tablet लेना है, बारह घंटे के फिर तीसरे दूसरी Tablet खाए उसके जस्ट एक घंटे के बाद फिर ये खाना है, फिर चौबीस घंटे के बाद चौथे नंबर वाली खाना है, फिर एक घंटे के बाद पाँचवें नंबर वाली Tablet को खाना होता है। ये चीज़ आप लोग अच्छे से ध्यान रखना है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। आप देखो ये मेथड बताई हुई है, जो फर्स्ट बड़ी Tablet है देखो माउथ के थ्रू ओरली ली हुई है, ठीक है। बाकी की जो चार Tablet है वेजाइना में रख सकते हैं टाइम टू टाइम, जो मैंने टाइम आपको पहले बताया है कि इतने इतने टाइम पे बारह घंटे के बाद, एक घंटे के बाद, चौबीस घंटे के बाद, फिर एक घंटे के बाद जो Tablet मैंने बोला है कि आपको खाना है उन Tablet को आप वेजाइना में भी रख सकते हो, वेजाइना के अंदर इंटर करवा के रख सकते हो। और वेजाइना के अंदर रखने के बाद ये ज़्यादा इफेक्टिव असर करते हैं। Doctor के अकॉर्डिंग सजेस्ट करता है, कुछ Doctor ओरली बोलते हैं और कुछ Doctor वेजाइना के अंदर रखने की सजेशन देते हैं, ठीक है। सब Tablet का टाइम वगैरह पहले बता दिया है, दोनों मेथड होती है, तो ओरली खाओ या फिर इस मेथड से आप ले सकते हो, ये चीज़ आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। आगे बढ़ता हूँ, नेक्स्ट जो Tablet आती है आपकी वो होती है Unwanted किट। अब देखो ये Unwanted 72 नहीं है, ये Unwanted किट है, समझना। Unwanted 72 भी मैं बताऊंगा कब देते हैं, ये तो मैं जब बता रहा हूँ कि जब दो महीने की Pregnancy हो रही है और अबॉर्ट करना है उसके लिए, Abortion के लिए Tablet बता रहा हूँ, ठीक है। देखिए Unwanted किट जो होती है, Unwanted 72 नहीं, Unwanted किट जो होती है, इसमें भी मिफेप्रिस्टोन और मीजोप्रिस, मीजोप्रिस्टोल दोनों प्रकार के कंपोजिशन जो पहले वाली Tablet में थे वही ड्रग सोल्ट इसी में पाया जाता है। ड्रग सोल्ट सेम रहेगा दोनों Tablet में। Abortion और Unwanted Pregnancy के लिए इस्तेमाल किया जाता है, कुछ इस तरह से होती है फॉर मिजोप्रिस्टोन एंड मीजोप्रिस्टोल, ठीक है। मीजो मिफे मिफेप्रिस्टोन और मिजोप्रिस्टोल दोनों होती है। Unwanted किट के नाम से आपको मार्केट में मिल जाएगी, ये इसकी फेमस ब्रांड है Unwanted किट, ठीक है। अब इसका देखो, अब इसका अब इसको कैसे खाओगे आप, ठीक है, इसको कैसे खाना होती है, जैसे मैंने आपको पहले वाली जो इसके पहले वाली Tablet बताई है कि फर्स्ट जो बड़ी Tablet है वो आपको ओरली खाना होती है, ठीक है। उसके बाद जो बची वन टू थ्री फोर, ये वही सेम प्रोसेस रहेगी, इसमें कोई चेंजेस नहीं रहेगा। जो ये वाली जो Tablet है नंबर सेकंड वाली, पहली गोली खाने के बाद जो दूसरी Tablet है बारह घंटे के बाद या तो ओरली लेना है या फिर आपको वेजाइना के अंदर रखना होती है। उसके एक घंटे के बाद तीसरी Tablet लेना है, फिर उसके बारह घंटे के बाद फिर से आपको चौथे नंबर की Tablet लेना है, सॉरी ट्वेंटी फोर आवर के बाद, चौबीस घंटे के बाद, फिर एक घंटे के बाद पाँचवें नंबर वाली। ये मैंने लिखा हुआ है, take one tablet after lunch, खाना खाने के बाद बड़ी गोली खाना होती है और बड़ी गोली को हमेशा ओरल ही लेना है, ये चीज़ आप ध्यान रखना। बाकी की चार Tablet आप लोग वेजाइना के थ्रू इस्तेमाल कर सकते हो।
आफ्टर ट्वेल्व आवर, बारह आवर के बाद टेक दो Tablet, दूसरे नंबर वाली Tablet खाना है और उसके एक घंटे के बाद तीसरे वाली खाना है, चौबीस घंटे के बाद चौथे नंबर के खाना है और चौबीस घंटे के फिर एक घंटे के बाद ये वाली खाना है। क्लियर हुआ? स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ये सेम प्रोसेस मैंने अभी जो आपको पहले पहले बताई, ये दोनों नाम से आपको मार्केट में मिलती है। चार Tablet को वेजाइना में यूज़ कर सकते हो, बड़ी वाली Tablet को ओरली ही खाना पड़ती है। अब देखो नेक्स्ट जो Tablet आती है वो हमारी Tablet का नाम होता है एम पिल्स। एम पिल क्या होती है? ये होती है बहत्तर घंटे के पहले लेने वाली। इसके बाद मैं बताऊंगा Unwanted 72 कौन सी होती है, ठीक है। एम पिल्स जो होती है इसके अंदर कौन सा होता है, लिवो लिवोनॉर्गेस्ट्रॉल, ठीक है, लिवोनॉर्गेस्ट्रेल इसके अंदर जो ड्रग सोल्ट है, जो कंपोजिशन पाए जाते हैं, लिवोनॉर्गेस्ट्रॉल कंपोजिशन होता है। एम पिल के नाम से आपको मार्केट में मिल जाएगी। ये अनप्रोटेक्टेड सेक्स, असुरक्षित संबंध, जब कोई मेल फीमेल सेक्स करते हैं तो उस समय यदि वो प्रोटेक्शन यूज़ नहीं करते हैं और उनको लगा है स्पर्म अगर यदि अंदर गया है तो उसको इस Tablet को फीमेल खा सकती है। कब? बहत्तर घंटे के पहले। ये चीज़ ध्यान रखना, बहत्तर घंटों के पहले ये Tablet को लेना पड़ती है, बहत्तर घंटों के बाद ये इफेक्ट नहीं करती है। ऐसा रहता है 85% वर्किंग करती है, बट कभी-कभी नहीं भी करेगी। अगर वो प्रॉपरली मैच्योर स्पर्म है, ओवम का प्रॉपरली फर्टिलाइजेशन हुआ है, तब उस कंडीशन में ये प्रॉपरली वर्क नहीं कर पाएगी। बट हाँ, ये 99% शायद 85% कुछ है, मुझे इसका रेशो पता नहीं है, मैंने देखा भी नहीं है, बट ये वर्क करती है, ठीक है। एम्पिल्स इसको कब लेना पड़ते हैं? 72 आवर के पहले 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 लेना पड़ती है, ठीक है। देखो डोज आपको कैसे लेना है, one tablet after unprotected sex, जो असुरक्षित संबंध बनाते हैं उसके जस्ट एक आपको Tablet खाना पड़ती है फीमेल को, ये ध्यान रखना है, ठीक है। अगर उसको पता है अनप्रोटेक्टेड सेक्स हुआ है तो उसके पहले पहले वो फीमेल को Tablet लेना पड़ती है। This tablet should be taken before 72 hour, ठीक है, बहत्तर घंटे के पहले पहले ये Tablet को लेना कंपलसरी होता है, ये चीज़ ध्यान रखना। लिवेनॉर्गेस्ट्रॉल Tablet होती है, इसके अंदर कंपोजिशन होता है लिवेनॉर्गेस्ट्रॉल, और एम पिल के नाम से मार्केट में आपको अवेलेबल हो जाती है। अब इसके साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं? अच्छा साइड इफेक्ट समझो। नोजिया, जी मचलाना, बहुत ज़्यादा जी मचलाएगा। वोमिटिंग, उल्टियाँ होना, बहुत ज़्यादा उल्टियाँ होगी। फटिगनेस यानी कि थकावट भी लगेगी। स्टमक पेन, पेट में बहुत ज़्यादा दर्द होता है गाइस, ठीक है। हेडेक, बहुत ज़्यादा सर चक्कर आना। इसके अलावा और कॉमन सिम्टम जैसे ब्लीडिंग होना, ये होना, वो ना, ये कॉमन सिम्टम ये होता है इस Tablet को लेने के बाद। तो याद रखना ये कुछ सिम्टम्स है जो कि आपको देखने को मिल सकते हैं। इसमें कॉमन सिम्टम है, कुछ समय के बाद सिम्टमेटिक ट्रीटमेंट आप ले लोगे, जैसे नोजिया वोमिटिंग के लिए Tablet आप ले लोगे, ठीक है, पेट दर्द के लिए पेन किलर ले लोगे तो आपको रिलीफ हो जाएगा। क्लियर है।
जो नेक्स्ट Tablet आती है वो होती है Unwanted 72। जैसे कि मैंने बताया Unwanted 72 इस तरह की जो Tablet होती है, एक Tablet लीवोनॉर्गेस्ट्रेल, इसके अंदर जो कंपोजिशन होता है लीवोनॉर्गेस्ट्रोल जो कंपोजिशन है इसके अंदर पाया जाता है। ड्रग्स अनप्रोटेक्टेड सेक्स के पहले इस Tablet को लिया जाता है, ठीक है। देखो जरा, one tablet after unprotected sex, असुरक्षित संबंध बनाने के बाद इस Tablet को तुरंत लेना पड़ता है, जितनी जल्दी हो एज सुन एज फीमेल को ले लेना चाहिए ये वाली Tablet, ठीक है। This tablet should be taken before 72 और बहत्तर घंटे के पहले पहले इस Tablet को खाना कंपलसरी होता है, तभी ये इफेक्ट करती है, ये चीज़ ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। नेक्स्ट, इसके जो साइड इफेक्ट है, नोजिया, जी मचलाना, वोमिटिंग हो सकती है, फटिगनेस, स्टमक पेन और हेडेक, ठीक है। सर दर्द होना, सर चकराना, वो उल्टियाँ होना, पेट में दर्द होना, लोअर एब्डोमिनल पेन रहना, ठीक है, ये कंडीशन देखने को, और ब्लीडिंग वगैरह ये कॉमन सिम्टम में ये होता है, ठीक है, ये चीज़ें हो सकती है। आगे बढ़ता हूँ, अब कुछ Tablet मैं डिस्कस करूंगा जो गवर्नमेंट के थ्रू मिलेगी और इन Tablet का इस्तेमाल अनप्रोटेक्टेड जो कि Unwanted Pregnancy होती है उसको रोकने के लिए भी किया जाता है, और किसी का जो टाइमिंग वगैरह है वो प्रॉपर नहीं आ पाता है उसके लिए भी किया जाता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल प्रॉपर नहीं चलती है उसके लिए भी किया जाता है। पहली आती है Mala d, माला Mala d और Mala n, ठीक है। Mala d होती है जो गवर्नमेंट में मिलती है, Mala n आपको मार्केट में मिलती है। दोनों सेम कंपोजिशन है, सेम Tablet है, कोई चेंजेस नहीं है। बट जो Mala d है वो सरकार के द्वारा फ्री दी जाती है गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, और Mala n जो Tablet होती है वो आपको मार्केट में मिलती है। इसके अंदर लीवोनॉर्गेस्ट्रोल होता है और इथाइन, जो इसके अंदर सेकंड कंपोजिशन होता है, जो सेकंड कंपोजिशन आपका इथाइन इथ, इथिनाइलो एस्ट्रोडियोल, ठीक है, इथिनाइलो एस्ट्रोडियोल इसके अंदर कंपोजिशन होता है, और लीवोनॉर्गेस्ट्रोल इसके, देखो लीवोनॉर्गेस्ट्रोल इसके पहले पढ़ा था उसमें भी पाया जाता था, और इसमें एक और कंपोजिशन जुड़ गया इथाइनाइलो एस्ट्रोडियोल, ठीक है, इथिनाइलो एस्ट्रोडियोल, ये दोनों कंपोजिशन इन टैबलेट्स के अंदर पाया जाता है। यूज, ठीक है, अब इसको इरेगुलर पीरियड यदि किसी फीमेल का इरेगुलर पीरियड से तब लेते हैं। Unwanted Pregnancy, यदि कोई Unwanted Pregnancy है, अगर उसको अब अब, अब बच्चे को जो Unwanted Pregnancy हो गई उसको रोकने के लिए इस Tablet का इस्तेमाल किया जाता है, ये चीज़ को आप ध्यान रखना, ठीक है। क्लियर हुआ। नेम Tablet का Mala d जो कि सरकार के द्वारा मिलती है, Mala D tablet, ये वाली सरकारी Tablet है, ये प्राइवेट है जो कि मार्केट में मिल जाती है, ठीक है, Mala n के नाम से, ठीक है। लीवोनॉर्गेस्ट्रोल और इथाइनाइलो एस्ट्रेडियोल जो इसके अंदर कंपोजिशन है, यूएस इरेगुलर पीरियड और Unwanted Pregnancy के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। अब इसका डोज समझ लो गाइस, डोज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसका, ठीक है। Start after five day of menstruation, मासिक धर्म के पाँच दिन के बाद चालू करना। इस गोली को कब खाते फीमेल?
जो मेंस्ट्रुएशन हुआ है उसके जस्ट फाइव डे के बाद इसको इस्तेमाल करना है। जैसे कि एक तारीख को फीमेल की जो मेंस्ट्रुएशन हुआ है, फिर इसको Tablet को एक पाँच तारीख से खाना चालू होता है। इसमें टोटल सफ़ेद गोली होती है और इस तरह की डार्क कलर डार्क कलर की Tablet आती है। जो वाइट वाली जो सफ़ेद गोलियां होती है ना गाइस, ये 21 Tablet होती है, ठीक है। One two three four five six seven, ये टोटल जो वाइट Tablet है, सॉरी देखो क्या, ये 21 Tablet होती है। और जो सात Tablet होती है ये आयरन की होती है जो कि नीचे दी हुई है। देखो जरा, start after five day of menstruation, मासिक धर्म के पाँच दिन के बाद ये गोली को खाना होता है, एक गोली रोज खाना होता है, ठीक है। और जो एक Tablet डेली 21 दिन तक, एक गोली को रोज 21 दिन तक सफ़ेद वाली गोली खाना होती है मॉर्निंग में। आयरन Tablet, जो आयरन Tablet होती है, अभी 21 गोली खत्म हुई, जैसे कि पाँच तारीख से एक तारीख से किसी ने खाना चालू करा, ठीक है, एक तारीख से Tablet खाना चालू करा तो 21 तारीख तक Tablet उसने 21 Tablet खत्म करी। उस 21 Tablet के ख़त्म होने के जस्ट दूसरे दिन ही हमको कौन सी Tablet खाना होती है फीमेल को, ये वाली जो आयरन की जो Tablet दिख रही है सात Tablet, क्योंकि इससे क्या होता है, ये Tablet खाने से आयरन की कमी हो जाती है, ब्लड लेवल आपका डाउन होता है, हीमोग्लोबिन कम होता है, इसीलिए इसमें आयरन की टैबलेट्स अवेलेबल रहती है, आयरन की Tablet लेना होती है। अब देखो कुछ क्वेश्चन होते हैं कि सर एक हमने क्या करा, एक गोली खा ली, सातवीं गोली खा ली और दूसरे दिन Tablet खाना भूल गए, तो क्या करो, तीसरे दिन जो एक दिन छोड़ दिया बीच में, तो जो उसका एक दिन जिस दिन छोड़ोगे उसके दूसरे दिन दो गोली खा लो। और यदि तीन दिन भूल गए गोली को तो क्या खा पाएंगे, नहीं, फिर आपको ये Tablet को बंद कर देना चाहिए। यदि एक दिन का गैप हो गया, जैसे कि आज गोली खाई कल नहीं खाई, तो परसों के दिन आप क्या करो, दो Tablet खा लो। पर यदि तीसरे दिन भी आपने नहीं खाई तो चौथे दिन आपको ऐसा नहीं कि तीन Tablet खा लोगे, नहीं करना है इसको, ऐसे नहीं करते, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, एक दिन का गैप होगा तो दूसरे दिन दो Tablet खा सकते हो, बट दो दिन से यदि ज़्यादा गैप हो रहा है तो इस Tablet को बंद कर दो, फिर अगेन जब मेंस्ट्रुएशन होगा तब फिर से Tablet को फिर नया पत्ता इस्तेमाल किया जाता है। ये चीज़ आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। I hope कि आपको डोज समझ में आएगा। फिर से बता देता हूँ, मेंस्ट्रुएशन मासिक धर्म के जब पाँच दिन के बाद इस Tablet को खाना होता है, 21 दिनों तक रोज एक Tablet खाना है, और 21 गोली खत्म होने के बाद जो बची हुई आयरन की Tablet है ये भी रोज सात दिन तक सात Tablet खाना होती है, एक Tablet डेली। क्लियर हुआ? नेक्स्ट बढ़ता हूँ मैं। अब इसके साइड इफेक्ट, अब इसमें देखो डिस्टर्ब हो सकता है मेंस्ट्रुएशन जो साइकिल है आपकी, जो मेंस्ट्रुएशन जो साइकिल चल रही है, मासिक धर्म बिगड़ सकता है। कुछ साइड इफेक्ट हुआ तो बता रहा हूँ मैं। हाई बीपी, बीपी बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है फीमेल का। वोमिटिंग, उल्टियाँ कॉमन सिम्टम है, नोजिया उल्टियाँ हो सकती है। एक ने मुहासे अगर आपको देखने को मिल रहे हैं ये भी साइड इफेक्ट है। स्टमक पेन, पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो सकता है। हेडेक, सर दर्द फीमेल का रह सकता है, और बिफोर उसको ब्लीडिंग स्टार्ट हो सकती है, बिफोर उसका टाइमिंग जो डेट है उसके पहले ही उसको ब्लीडिंग स्टार्ट हो सकती है। ये कुछ कॉमन सिम्टम है, ये देखने को मिल सकते हैं फीमेल को, ठीक है।
नेक्स्ट Tablet आती है Unwanted 21। अब देखो अनवांटेड नाम से आप एक ही जानते हो Unwanted 72 ही होती है। देखो अनवांटेड किट मैंने बताई, फिर Unwanted 72 जो कि बहत्तर घंटे के पहले लेना पड़ती है। अब आती है Unwanted 21। 21 का मतलब होता है जो 21 दिनों तक खाते हैं उसे Unwanted 21 के नाम से जानते हैं। इसमें लीवोनॉर्गेस्ट्रोल होता है और इथिनाइलो इथिनाइलो एस्ट्रेडियोल होता है। दोनों कंपोजिशन सेम पुराने वाले इसमें अंदर पाए जाते हैं। इरेगुलर पीरियड और अनवांटेड Pregnancy के लिए इसका इस्तेमाल करते। कैसे खाना होती है? अब इस Tablet में आयरन की Tablet नहीं दी जाती, इसमें टोटल 21 Tablet होती है, डेली वन Tablet लेना पड़ती है मासिक। और ये वाली जो Tablet है ना, जो मेंस्ट्रुएशन होता है, मासिक धर्म होता है, उसके एक दिन के बाद ही इसको इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि आज फीमेल का मेंस्ट्रुएशन स्टार्ट हुआ, अगेन जो सेकंड डे है उससे स्टार्ट कर देना है ये Tablet को। एक गोली रोज इक्कीस दिनों तक खानी होती है। आइए साइड इफेक्ट देख लेते हैं। डिस्टर्ब मेंस्ट्रुएशन साइकिल डिस्टर्ब हो सकती है, उसका हाई बीपी रक्तदाब बढ़ सकता है, वोमिटिंग हो सकती है, एकने यानी कि मुहासे हो सकते हैं, स्टमक पेन, पेट में दर्द, हेडेक और टाइम के पहले ही उसका अगेन ब्लीडिंग स्टार्ट, इस तरह के कुछ सिम्टम्स आपको देखने को इसमें मिलेंगे। नेक्स्ट जो Tablet आती है सबसे फेमस Tablet है ये, ये होती है ओवरऑल एल। ओवरऑल एल होती है, इसमें भी सेम कंपोजिशन है जो पुरानी Tablet में लीवोनॉर्गेस्ट्रोल और इथिनाइलो एस्ट्रेडियोल, ठीक है, दोनों कंपोजिशन होता है। इरेगुलर पीरियड, अनवांटेड Pregnancy के लिए, Unwanted Pregnancy के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। खाना कैसे है? सेम प्रोसेस है, 21 Tablet आती है, रोज Tablet एक, और ये मासिक धर्म के पाँच दिनों के बाद चालू होना करते हैं। एक Tablet रोज खाते हैं, टोटल 21 दिनों तक Tablet को लेना होती है। सेम प्रोसेस है, यदि आपने आज Tablet खाई, कल खाना भूल गए, परसों दो Tablet ले लो। यदि आप तीन दिन भूल गए तब Tablet मत खाओ, उसको अगेन स्टार्ट करो नेक्स्ट मेंस्ट्रुएशन। ठीक है। साइड इफेक्ट वही डिस्टर्ब, मेंस्ट्रुअल साइकिल डिस्टर्ब हो सकती है, हाई बीपी हो सकता है, वोमिटिंग, नोजिया, एक्ने, मुहासे हो सकते हैं, पेट दर्द हो सकता है, हेडेक, सर दर्द, चक्कर होना, डिजीनेस लगना, आंखों में अंधेरा आना, इस तरह के आपको सिम्टम इस Tablet से देखने को मिल सकते हैं। Thank you for watching guys your Indian medical lecture. बगल में जो वीडियो आ रही है इन वीडियोस को आप जाके देख सकते हो। और आप एक काम कीजिए, मेरे चैनल को विजिट करो, हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में बहुत सारी Tablet मेडिसिन और Medical स्टूडेंट के लिए बहुत सारी वीडियो डली हुई है।